Khabar Seemanchal के सभी स्वागत सभी साथियों को स्वागत है। आज हम कोचाधामन प्रखंड के बड़ीजान पंचायत में मौजूद है। ये जो पुल आप देख रहे हैं ये बड़ीजान और दुर्गापुर को जोड़ने वाली पुल है, जो बरसात के समय लोगों को आने जाने में काफ़ी दिक्कतें और सामना करना पड़ रहा है। लेकिन कुछ दिन पहले यहाँ चचरी की पुल थी, जो जलस्तर, नदी का जलस्तर बढ़ने के बाद अब वो पुल नदी में बह चुकी है। लोगों को से हम पूछेंगे कि लोगों को क्या समस्या हो रही है ब्लॉक जाने में, अनाज बेचने में और और क्या क्या समस्या हो रही है, यहाँ के लोगों से हम जानेंगे। बोलिए, क्या क्या समस्या हो रही है?
समस्या तो बहुत है यहाँ आने जाने के लिए बहुत परेशानी हो रहे हैं। इससे पहले हम लोग चचरी पुल के सहारे आ रहे थे और जा रहे थे भी, लेकिन ये बरसात के कारण ये चचरी पुल बहा गए हैं और अभी नाव के सहारे आए आते हैं और जाते हैं, बड़ा दिक्कत होता है। और हम लोगों का ये है कि कब्रिस्तान भी इस पार है, बड़ीजान में है, और अगर कोई अगर अभी या कोई मौता हो जाता है, कोई डेथ कर जाता है तो बड़ा ही परेशानी होता है। किस तरह से हम लोग ले जाएंगे, किस तरह से ये करेंगे, हम लोगों को काफ़ी परेशानी होता है। हम लोग नेता से ये करते हैं, बार बार ये करते हैं, कहता है कि बन जाएगा, टेंडर हो गया है, टेंडर हो रहा है।
किसको किसको बोले थे, किसको?
विधायक जी को बोले थे कि हो गया है और हो जाएगा।
तो ये पुल का काम कब से चालू हुआ है?
पुल का काम तो लमसम अठारह दो हज़ार अठारह में हुआ था शुरू, और शुरू जो हुआ था बड़ी खुशी की बात हुई कि भाई हम लोगों का परेशानी दूर हो गया है, लेकिन फिर बीच में किसी कारण से वो बंद हो गया काम। और सुन
लेकिन ये तो मुख्यमंत्री पुल नहीं, निर्माण का पुल नहीं है, तो प्रधानमंत्री पुल निर्माण है।
जी, इससे पहले मौलाना इसरारुल हक मरहूम, मौलाना इसरारुल हक हक के द्वारा ये शिलान्यास हुआ था, और बाद में हम लोग सुने कि ठेकेदार को गोली मारने के कारण ये काम बंद हो गया है। और बीच बीच में हम लोग सुने कि ये काम ये हो शुरू हो जाएगा, तो हम लोग सुने कि प, या प्रखंड जो प्रमुख है, इससे पहले सादिक प्रमुख वो बनाने के लिए चाहता था, वो भी आया भी था यहाँ, वो बोला कि हम बनाएंगे। फिर उसके क्या हुआ कि वो कह रहा है कि अब हम नहीं बनाएंगे।
अच्छा अच्छा अच्छा। तो आप लोग अस्पताल किधर है आप लोग का?
जी, अस्पताल अस्पताल तो कोचाधामन है, Kishanganj में भी है, और ये मुख्य धारा यही है आने जाने का।
अस्पताल? हाँ,
हम लोगों को बहुत कठिनाई हो, हो रही है।
मैंने काफ़ी परेशानी होती है आप लोग को। तो अनाज अनाज आप लोग अनाज कैसे बिक्री करते हैं?
पंचायत भी है इस पर, अनाज भी यहीं बड़ियाने में मिलता है हम लोगों को, और ले जाने आने में बड़ा परेशानी हो रहा है।
आप तो ये नाव के सहारे ही।
अब नाव के सहारे ही ले जाना पड़ता है।
जी, नाव के ही सहारे।
नाव के सहारे अनाज ले जाना पड़ता है।
अच्छा, और क्या क्या समस्या होती है?
और अगर कोई इंतकाल कर जाता है तो ज़्यादा जलस्तर बढ़ने से हम लोग को आठ से दस किलोमीटर घूम के तब ले लेके आना पड़ता है कब्रिस्तान।
अच्छा, और क्या क्या समस्या होती है?
आज बड़ीजान पंचायत से हम लोग जुड़े हुए नहीं हैं, इसलिए कि नदी के कारण में बहुत परेशानियां हो रही है। कब्रिस्तान हम लोग का आज यहाँ से डायरेक्ट अगर जोड़ेंगे तो तीन किलोमीटर है, लेकिन अगर ज़्यादा पानी बढ़ जाने से हम लोग को लगभग 10-12 किलोमीटर दूर होकर के फिर कब्रिस्तान जाना पड़ता है। और अनाज बिक्री के लिए डायरेक्ट हम लोग Kishanganj से जुड़ नहीं पाते हैं। और जैसे कि अगर यहाँ से हम लोग का Kishanganj सत्ता बाईस बाईस से चौबीस किलोमीटर है, वही रास्ता अगर हम अनाज लेके अगर Kishanganj जाते हैं तो लगभग तीस बत्तीस किलोमीटर यानी आठ दस किलोमीटर का फ़र्क पड़ जाता है। इसलिए हम लोग गरीब आदमी हैं और यहाँ देखते हैं ये सब बस्ती कहीं पक्का नज़र नहीं आएगा आपको, ये गरीब इलाका है। और यहाँ से यानी कि हम लोग देखते हैं कि कुछ ज़्यादा कहीं बड़े आदमी के पास जा नहीं पाते हैं।
तो शादी ब्याह में भी तो दिक्कत होती होगी, रिश्ता भी तो नहीं करना चाहता होगा आदमी इधर
बहुत दिक्कत होती है, बहुत बहुत समस्या है शादी ब्याह में भी। अगर कोई मैटर ही हो जाए तो अगर पंचायत से हम लोग जैसे कि मुखिया या सरपंच से ही मिलना चाहे तो हम लोग को बहुत दिक्कत होती है। और ये नाव के सहारे जब पानी और भी बढ़ जाता है तो हम लोग यानी कि हफ्ता दस दिन पंद्रह दिन बीस दिन महीना महीना यानी कि हम लोग बड़ीजान पंचायत से जुड़ नहीं पाते हैं।
बच्चों का पढ़ाई लिखाई?
पढ़ाई लिखाई जैसे कि हम लोग का मिडिल स्कूल जो है, हम लोग का बड़ीजान पंचायत में मिडिल स्कूल अभी अपग्रेड हो गया, हाई स्कूल जो बना है उससे भी हम लोग जुड़ नहीं पाते हैं, इसलिए कि नदी के कारण लगभग तीन महीना नदी में, तीन से चार महीना नदी में जब पानी बढ़ा हुआ रहता है तो बच्चा डर के मारे नदी के करीब तक नहीं आता है। इसलिए हम लोग बड़ीजान पंचायत से जुड़ नहीं पाते हैं। और प्रशासन से भी विनती करते हैं और गुजारिश करते हैं कि वो हम लोग का ये आवाज़ को सुने और पुल का निर्माण जो है जल्द से जल्द काम शुरू कराएं, ताकि हम लोग की जो समस्या जो परेशानी है वो हम लोग को झेलना ना पड़े।
बोलिए, क्या क्या समस्या हो रही है लोगों को?
समस्या तो गिनता है तो समस्या बहुत है, समस्या का अंत ही नहीं है। हम लोग बार बार विधायक जी को बोले, विधायक जी आए भी थे तो मैंने उससे कहा कि टेंडर हुआ है, तो उन्होंने जहाँ तहाँ फ़ोन पे पता किया, लेकिन उनको भी पता नहीं लगा कि टेंडर हुआ कि नहीं हुआ। और हम लोग नहीं चाहते हैं कि ठाकुर के विधायक नौशाद आलम की तरह मेरे माननीय विधायक मास्टर मुजाहिद आलम भी दाव के तरह उसका सहारा लेके चचरी पुल का उद्घाटन करे।
तो मतलब आप वो भी घटना वो घटना आप देखे हैं?
क्या बात करते हैं, पूरा पूरा देश देखा होगा, इंटरनेशनल मामला हो गया वो। हम लोग नहीं चाहते कि मेरा जो सम्मानित विधायक है वो चचरी पुल का उद्घाटन करने के लिए फिर दाव लेके आए उद्घाटन करने के लिए। हम लोग मांग करते हैं। और हमारे जिला के जो सांसद हैं जावेद साहब, वो आज तक ना इसका सूद लिए ना देखने आए। हालांकि उनको भी मालूम होगा कि दुर्गापुर नदी में पुल जो है अधूरा पड़ा हुआ है, लेकिन वो भी आज तक नहीं आए। मैं उससे मांग करता हूँ कि इस मुद्दा को संसद में उठाए कि आखिर मामला क्या है कि ये बनते बनते अधूरा रह गया है। बड़ीजान पंचायत का चौदह वार्ड है, जो कि सात वार्ड नदी के इस पार है।
आप समझ सकते हैं कि जब सात वार्ड नदी के इस पार है, सात इस पार है, तो आदमी को कितना परेशानी है। यहाँ एक मौता भी होता है तो आदमी को बहुत परेशानी होती है। और उप स्वास्थ्य केंद्र मेरा बड़ीजान हाट में है, पंचायत के बगल में, वहाँ भी लोग नहीं जा पाता है। हम लोग पूरा पंचायत भी वहीं है, उप स्वास्थ्य केंद्र वहाँ है, मार्केट है, हर चीज़ उधर है।
पंचायत भी हुई है, अनाज का बिक्री से लेकर अस्पताल तक।
अनाज का बिक्री से लेकर अस्पताल तक साग सब्जी दाल चावल सब आदमी को बड़ीजान हाट से खरीदना पड़ता है, जो कि लोगों को बहुत दिक्कत होती है। और मैं मांग करता हूँ मास्टर मुजाहिद साहब से कि उन्होंने
लेकिन ये तो मुख्यमंत्री पुल निर्माण नहीं है, नहीं तो प्रधानमंत्री पुल निर्माण है,
तो जबकि पूरे प्रखंड में जितना भी योजना होती है सब जगह मास्टर मुजाहिद शिलान्यास करते हैं, चाहे वो प्रधानमंत्री का योजना हो किसी का योजना। हम लोग बार बार सुनते हैं कि वहाँ शिलान्यास हो गया, वहाँ रोड शिलान्यास हो गया।
शिलान्यास तक ही सीमित रहे।
और बहुत बड़ी बात यह है कि बड़ीजान पंचायत में ऐसे ऐसे रास्ते हैं कि जो साल दो साल पहले बनाया गया ईट सोलिंग से, उस रास्ते को ईट को उखाड़ के बंदरबाट कर लिया गया, वहाँ आरसीसी किया जा रहा है, जो कि बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जो कि बहुत ज़रूरत है।
लेकिन।
बड़ीजान हाट से दुर्गापुर आने में दोनों तरफ से रास्ता बनाया गया है, लेकिन बीच में वो रास्ता छोड़ दिया गया है। अगर वो रास्ता ईट सोलिंग उखाड़ के ये आरसीसी नहीं करता, उसका पैसा अगर इस रोड में लगा दिया जाता तो दुर्गापुर आदमी को सुविधा होता, जो कि बाढ़ के समय में यहाँ का आदमी बेबस हो जाता है, कहीं निकल नहीं पाता है। हम लोग भी बेबस हो जाते हैं इस गाँव तक आने के लिए।
श्री मौलाना।